मैं जान और मेरे प्यारी मामा मैं जान और मेरे प्यारे बाबा दादी मा सीट मर्यम अकलमन भाई हमारी है प्यारी है स्वीट फैमिली मैं जान और हूँ पाज साल का जानता गीत हूँ सारी ताल का अच्छी है प्यारी है हमारी फैमिली मिसाली है न्यारी है सारी फैमिली उस दिन मेर्थ हमारे घर आया मेर्थ के साथ किल्ले में बहुत मज़ा आया वान टू त्री गो देखो जान मेरी कानी चीट गई चलो फिर से करते है रेडी हो तुम हाँ अब की बार में ही दीतूंगा तो चलो देखते हैं वान टू फ्री गो येस देखा नम में जीत गया बच्छो खाना तयार है बेटा आकर खा लो आगया दादी जान चलो मेर्थ चलते हैं मेर्थ और मुझे बहुत बूक लगी थी जल्दी से खाने की टेबल पर गए दादी जान बहुत अच्छा खाना बेनाती है हाथ धोया है ना मेरे बच्छो तुम लोगोंने जी हाँ नहीं जान बेटा खाने से पहले हाथ धोकर आओ बेटने हाथ तो नहीं धोय थे पर उसते चूट को मोला जान अब इस तरह बच्छ के दिखाओ तुम अब इस तरह बच्छ के दिखाओ तुम यह किया तुमने यह किया तुमने यह अम्मी का गमला था अब क्या होगा हाँ मैं कुछ कर्ता हूँ फिकर मत करो तुम इस पेज पर मेरे भाई में तस्वीर भनाई थी मैर्थ कोई बात नहीं फिर बना लें इसके लिए कितना वक्त लगा है पता है तुमको खेलते वक्त गमला गिरा दिया भाई की तस्वीर खराब कर दी मैंने अम्मी को पताना चाहा मगर मेर्थ ने बताने से रोक दिया किसी को मत बताना कि ये हमने किया लेकिन हम से हुआ जूट नहीं बोलना चाहिए कुछ नहीं होता बहुत छोटा सा जूट है किसी को पतानी चलेगा कि ये हमने किया जान खेल कैसा जा रहा है ठीक तुम लोग कौन सी गेम खेल रहे हो गाड़ियों की रेस लगा रहे थे हम दोनों हाँ बहुत अच्छा मुझे भी ये खेल पसंद है दादी जान अगर किसी से गलती हो जाए तो क्या उसको चुपाने के लिए जूट बोल सकते हैं नहीं मेरी जान जूट बोलना बहुत बुरी बात होती है जूट से हमेशा नुकसान ही होता है अंजाम कुछ भी हो इनसान को हमेशा सच बोलना चाहिए सच्चाई की ही जीत होती है दादी जान अगर जूट बोले से बड़े नराज हो तो बच्चे अगर हमेशा सच बोलेंगे तो बड़े कभी भी नराज नहीं होंगे क्योंकि बड़े बच्चों के जूट से नराज होते हैं सच से कभी भी नराज नहीं होते हैं दादी जान ने बताया के जुट बूलना बुरी बात है तो मैंने कुछ सोचा मेर्त दादी अमा से मैंने बात की हम उनको बताये तो हमारी मदद करेंगी जुट बूलने की जुरूरत ही नहीं रेगी क्योंकि जुट बूला बुरी बात होती है चुलो अभी जाके दादी जान से बात करती है क्या सोच रहे हो नूर दादी जान जी मेरे बेटे क्या हुआ बच्छो नूर दादी जान मैं जान के साथ थेल रहा था कि मुझसे गमला गिर गया इसको ठीक करने में हमारी मदद करेंगी दादी जान गमरा भी गंदा हो गया है बिल्कुल करूँगी बेटा वेरी गुड मेरा बच्चा सच बोलने पे मैं तुमको शाबाज देती हूं चलो गमला ठीक करते हैं पर नेक्स टाइम धेहान से खेलना चलो देखते हैं गमले को क्या हुआ है आप बहुत अच्छी है दादी जान चलो मेरे प्यारे बच्चों आप चलते हैं मेरी दादी जान बहुत ही अच्छी है गमले को ठीक करने में हमारी मदद की अल्ला का शुकर है तुम्हारे फूलों को कुछ नहीं हुआ बस इसमें कुछ मट्य और डाल देते हैं फिर ठीक हो जाएगा बहुत शुक्रिया दादी जान शुकर है गमला ठीक हो गया मैं आपका बहुत पसंद करता हूं दादी जान शाबाज मेरे बच्चो तुमने बहुत मदद की नूर दादी जान मदद करने के लिए आपका बहुत बहुत चुक्रिया वेल्कम बिटा गमला पैले की तेरा ठीक हो गया मुझी और मेर्ट को बहुत खुशी हुई हुई क्याश पक्रों जान ये बहुत अच्छी पाल फें तुम कैसे हो ठीक हो अच्छा हु मुराद भाई आपका बहुत चुक्रिया मैं काम से बाहर जा रहा हूं तुम दोनों मिलकर खेलो वो मुराद भाई क्या बात है मैर्ट वो मैं मैंने आपकी तस्वीर खराब कर दी सौरी की जरूरत नहीं है मैर्ट फिर बना लेंगे वैसे अब मुझे वह ज्यादा पसंद नहीं थी बहुत शुक्रिया आपका मुराद भाई है है याहू है उस दित दादी जाने हमें समझाया के जूट बोलना बहुत बुरी बात होती है बाद में क्या हुआ वह बताओंगा अब इस बुक में बहुत से पेजिस बाकी है सच बोलने वाला इंसा होता है पुर्सकू में हिर्बा इमानदार जमीर ऐसा पुर्सकू में ताबीर जैसा सच बोलने वाला इंसा होता है पुर्सकू में हिर्बा इमानदार जमीर ऐसा पुर्सकू ताबीर जैसा ठीक रहो ठीक बनो अच्छी वक्त की तसवीर बनो वक्त चेसा भी हो इमान चुनो खास रहो बुरे जूट के सामने रखो सच की आईने हर वक्त सच कहो सच रहो सच सुनो ठीक रहो ठीक बनो अच्छी वक्त की तसवीर बनो वक्त चेसा भी हो इमान चुनो खास रहो बुरे जूट के सामने रखो सच की आईने हर वक्त सच कहो सची रहो सच सुनो कि पुरे जुक्त स्च कहो सच करें रहो